Hello everyone, welcome to Judiciary Point, a part of CLAT Point. As you all know, UPPCS J की वैकेंसी आ चुकी है और आने वाले वन एंड हाफ मंथ्स या टू मंथ्स में प्रीलिम्स का एग्जाम हो जाएगा, जिसके लिए हमने UPPCS J Crash Course की सीरीज लॉन्च करी है। आज हम इसमें डील करने वाले हैं सबसे पहले Dowry Prohibition 1961 का एक्ट। अब क्या ये एक्ट अभी तक था? नहीं। अभी ये वाले एक्ट हमारे जी के का पेपर, ठीक, उसमें कुछ एक्ट्स ऐड किए गए हैं जिसमें कि नाइन माइनर एक्ट्स हैं। उसमें one of the most important act आपका आता है Dowry Prohibition Act 1961। So basically, uh, कुछ सेलिएंट फीचर्स वगैरह से डील करेगा ये पेपर, क्योंकि for the first time incorporate हो रहा है तो हमें नहीं मालूम है कि किस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं, लेकिन फिर भी एक जनरल अगर ओवरव्यू देखा जाए तो सेलिएंट फीचर्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं किसी भी एक्ट के। इसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस जो होते हैं जिसमें पनिशमेंट्स इन्वॉल्व होती हैं, वो सारे चीज़ें हम इसमें डील करेंगे। So without wasting time start करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो याद रखने वाली चीज़ है Dowry Prohibition Act 1961 का है, ये ईयर आपको मालूम होना चाहिए। एक्ट ये कौन सा नंबर है? एक्ट का नंबर है 28 ऑफ 1961। ये तो बेसिक चीज़ें हैं जो हम कोई भी एक्ट पढ़ने से पहले इतना हम याद करते हैं ही। दूसरी चीज़ ट्वेंटियथ मई 1961, ये प्रेसिडेंट के असेंट की डेट है। वैसे जनरली ये इंपॉर्टेंट नहीं होती है, लेकिन क्योंकि सामने पड़ गई तो हम इसको डील कर ले रहे हैं, ठीक। उसके बाद अगर हम आते हैं यहाँ पर क्लॉज वन को, तो in general short title, extent और कमेंसमेंट जो कि सब में दिया रहता है ये वही है। Apart from that, definition of dowry से आने पर आने से पहले अगर हम डील करें कि ये एक्ट क्यों बनाया गया, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, तो Dowry Prohibition Act बेसिकली जैसा कि नाम बताता है कि डाउरी को प्रोहिबिट करने के लिए इस एक्ट को लाना पड़ा। क्यों लाना पड़ा? क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक सोशल ईविल की तरह काम कर रहा था, ठीक। सोशल ईविल क्यों हो गया? क्योंकि भाई अगर शादी यहाँ पर हो रही है और उसमें अगर लेन देन की बात हो रही है तो ये एक इतना पीक पर ये चीज़ जा चुकी थी कि ये कहीं ना कहीं कुछ सेगमेंट्स ऑफ द सोसाइटी को हार्म कर रही थी, तो उसके लिए इसको हटाना ज़रूरी था। हटाना क्योंकि ये एक कस्टम की तरह प्रिवेल हो गया कम्युनिटी में, जो कि चलन हो जाता है, उसको कहीं ना कहीं कुछ टाइम बाद रोकना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इस वजह से एक्ट लाया गया कि लेजिस्लेशन भले पूरी तरीके से ख़त्म नहीं कर सकता, लेकिन कुछ हद तक ख़त्म करेगा, क्योंकि जिन लोगों के अंदर डर पैदा कर रहा है एटलीस्ट वो लोग तो इस काम को करने से रुकेंगे। अब हम कहें क्या ये एक्ट जो है इसका ऑब्जेक्टिव पूरा हो गया, इसने डाउरी को ख़त्म कर दिया सोसाइटी में प्रिवेल करने से, तो ऐसा नहीं है। अभी भी आप देखेंगे कि हमको इन जनरल बहुत ज़्यादा दिखेगा गिफ्ट्स के फॉर्म में लोग डाउरी देखते हुए दिखते हैं, ठीक, लेकिन वही बात है कि उसको डेफिनेशन डाउरी की नहीं दे रहे हैं तो इसलिए बोल देते हैं। बेसिकली आ, कुछ अगर फैक्टर्स की बात करें तो डाउरी सिस्टम एक कस्टमरी प्रेजेंट्स की तरह शुरू हुआ जिसमें लोग तोहफे दे रहे हैं लड़की को, लेकिन बाद में यही चीज़ एक्सप्लेन करी गई कि तोहफा देना इज़ अ डिफरेंट थिंग और एडिशनल चीज़ें वैल्यूएबल आइटम्स देना एक अलग तरीका हो जाता है।
एक हम टर्म जानते हैं यहाँ पर, अ, वर दक्षिणा। वर दक्षिणा यहाँ पर क्या होती है, वो भी एक गिफ्ट के तौर पर दी जाती है बिगिनिंग में, अ, ये लड़के, लड़के वगैरह को दिया जाता था, तो वो सब अलग चीज़ हो गई। ये कस्टमरी चीज़ें हैं जो कि एक मैरिज सेरेमनी को परफॉर्म करने के लिए ज़रूरी हो जाती हैं। इन सबको अलग रखते हुए अगर कुछ भी आप दे रहे हैं वो यहाँ पर आ जाता है डाउरी की डेफिनेशन में। ये तो इन जनरल हमारा कॉन्सेप्ट हो गया, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं अब डेफिनेशन डाउरी की क्या है। ठीक, एक्ट में डेफिनेशन क्या दे रखी है। एक्ट में डाउरी की डेफिनेशन जो है वो ये है कि in this act dowry means any property और valuable security given और agreed to be given either directly और इनडायरेक्टली। अभी जैसा कि मैंने कहा कि वैल्यूएबल, वैल्यूएबल जिसकी एक अच्छी खासी वैल्यू है और प्रॉपर्टी यहाँ पर कोई भी है जो देने की बात करी गई है और वो चाहे डायरेक्टली दी जा रही हो या इनडायरेक्टली दी जा रही हो। डायरेक्टली मतलब दहेज बोल के दिया जा रहा है, इनडायरेक्टली कि अपनी बेटी को दे दीजिए आपको जो ठीक लगता है। ठीक, ये बहुत ही आम, अ, भाषा है जो लोग यूज़ करते हैं, तो ये उसको भी इस कैटेगरी में लाई डाउन कर रहा है। अब कौन दे रहा है? By one party to a marriage to the other party. अच्छा, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ लड़की वाले दहेज दें, ठीक है। Dowry Prohibition Act is gender neutral, इसने दोनों कैटेगरी को यहाँ पर इंक्लूड किया है। ये कह रहे हैं मैरिज की पार्टी, अब मैरिज की कोई भी एक पार्टी दूसरी पार्टी को दे रही है उसको हम डाउरी कहेंगे, या फिर by the parents of either party to a marriage और by any other person to either party to a marriage और टू एनी अदर पर्सन। वही बात हो गई कि मैरिज की जो भी पार्टी है उसके पेरेंट्स एक वो दे रहे हैं या फिर कोई और पर्सन दे रहा है दूसरी वाली पार्टी को या फिर किसी और पर्सन को। सिर्फ ज़रूरी नहीं है घर वालों की बात हो, कोई थर्ड पर्सन भी हो सकता है, मीडिएटर भी हो सकता है जो बीच में पैसे खा रहा हो। ठीक, एट और before, now this is important, at और before at any time after the marriage. At the time of marriage इसको हम पढ़ेंगे, या फिर before the time of marriage, या फिर after marriage. Connection with marriage होना जरूरी है, in connection with the marriage of the said parties, यानी कि कब लिया जा रहा है इससे फर्क नहीं पड़ रहा है, मैरिज से कनेक्टेड होना चाहिए। अब वो शा-, चाहे मैरिज के टाइम पर लिया जा रहा हो, मैरिज से पहले लिया जा चुका हो, या फिर मैरिज के बाद लिया जा रहा हो। But does not include dower और meher in the case of person to whom the Muslim personal law applies. अब यहाँ पर एक्सक्लूड क्या कर दिया गया है, डावर या मेहर। ठीक, तो आप इसको याद रखेंगे, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। सबसे पहला क्वेश्चन जो यहाँ पर बनता है वो ये है कि क्या डाउरी इंक्लूड्स मेहर या डावर, तो आपको याद रखना है कि it does not include dower या मेहर, ये अलग है, अ, डाउरी से। ठीक, जस्ट बिकॉज वर्ड एक जैसा है डावर और डाउरी, इसका मतलब ये नहीं है कि दोनों सेम है। ठीक, expression valuable security has the same meaning as in section 30 of the IPC. अब यहाँ पे तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लॉ के पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो गया कि वैल्यूएबल सिक्योरिटी कहाँ डिफाइंड है, आईपीसी के सेक्शन 30 में डिफाइंड है। ठीक, तो ये बात हो गई इसकी। अब आगे देखते हैं सेक्शन थ्री अगर हम देखें तो यहाँ पर बात होती है पेनाल्टी फॉर गिविंग और टेकिंग डाउरी। अब अगर आप डाउरी दे रहे हो या डाउरी ले रहे हो, अब एक और चीज़ ध्यान में रखने वाली बात यह है कि सिर्फ ना तो देने वाले की गलती है ना सिर्फ लेने वाले की, दोनों लोगों की गलती मानी जाएगी, इसीलिए गिविंग और टेकिंग यूज किया गया है। और उसके लिए पेनाल्टी क्या होगी? If any person, that means any person, after the commencement of this act, जब से ये एक्ट लागू हो रहा है उस तब से गिव्स और टेक्स और अबेट्स द गिविंग और टेकिंग ऑफ डाउरी, अगर वो डाउरी देता है, देता है या फिर लेता है और या फिर अबेट कर रहा है, उकसा रहा है अगले को डाउरी देने के लिए, तो he shall be punishable with imprisonment for a term which shall not be less than 5 years and with fine which shall not be less than 15,000 rupees or the amount of the value of the dowry. Now this is important. ये यहाँ पर प्रीलिम्स का क्वेश्चन बन जाता है, आपको याद रखनी है पनिशमेंट। पेनाल्टी कितनी है? कम से कम पाँच साल होगी, फाइव इयर्स, ठीक है, प्लस इसमें फाइन लग जाएगा आपका, और फाइन जो आपका लग रहा है वो है कम से कम आपका पंद्रह हजार का होना चाहिए, ठीक। एक तरफ तो पंद्रह हजार का अमाउंट मेंशन कर दिया गया है, दूसरी तरफ कह रहा है कि amount of the value of such dowry whichever is more. अब मान लो अगर डाउरी पंद्रह हजार से ज़्यादा की दी गई है, जो कि अगर हम आज के परिप्रेक्ष्य में देखें तो ऑब्वियसली ऐसा है, ठीक है, डाउरी का अमाउंट ज़्यादा होगा, तो फाइन में आपको फिर क्या देना पड़ेगा, जितने की डाउरी दी गई है वो पैसा आपको देना पड़ेगा, या तो पंद्रह हजार या तो फिर डाउरी का अमाउंट, दोनों, दोनों में से जो भी ज़्यादा होगा, ठीक। Provided that the court may, for adequate and special reasons to be recorded in the judgment, impose a sentence of imprisonment for a term of less than 5 years. वैसे तो बोला गया पाँच साल मिनिमम होगा, लेकिन अगर कोर्ट को एडिक्वेट या स्पेशल रीजन दे दिए जाते हैं, इन दैट केस अगर कोर्ट सेटिस्फाइड हो जाती है तो वो पाँच साल से कम सजा दे सकती है। Nothing in subsection one shall apply to or in relation to. अब जो है सबसेक्शन वन जिसकी बात कह रहा है, मतलब कि पेनाल्टी कब नहीं लगेगी, किस केस में नहीं लगेगी, presents which are given at the time of marriage to the bride without any demand having been made in that behalf. अब हम लोगों के जो रिलेटिव्स होते हैं या हमारे फ्रेंड्स होते हैं वो कुछ गिफ्ट्स वगैरह लेके आते हैं, तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर वो जो प्रेजेंट्स ब्राइड को दिए जा रहे हैं वो यहाँ पर उस पर पेनाल्टी नहीं लगेगी। क्यों? क्योंकि वो विदाउट डिमांड वाले हैं, बिना डिमांड वाले वो गिफ्ट्स दिए जा रहे हैं। अगर डिमांड करके आते तो फिर वो भी डाउरी की डेफिनेशन में आ जाता, क्योंकि ये बिना डिमांड वाले हैं इस वजह से ये इनको यहाँ पर एक्सक्लूड कर दिया गया है पेनाल्टी से। Provided such presents are entitled in a list maintained in accordance with the rules made under this act. अब ये लिस्ट कौन सी लिस्ट की बात हो रही है? तो डाउरी प्रोहिबिशन रूल्स, ठीक, डाउरी प्रोहिबिशन रूल्स है जो बात करता है कि आपको पता होना चाहिए कौन-कौन से गिफ्ट दिए जा रहे हैं, अगर उसकी एक लिस्ट होनी चाहिए, और अगर उससे बाहर अगर कुछ भी दिया जा रहा है तो फिर उस पर आपके लिए पेनाल्टी पड़ेगी। तो उन्हीं रूल्स के चलते वो कह रहे हैं कि प्रोवाइडेड ये पता हो कि वो प्रेजेंट्स कौन से हैं और वो उस लिस्ट में मेंशन होने चाहिए, और वो लिस्ट कैसे बनेगी, डाउरी प्रोहिबिशन रूल्स के अकॉर्डिंग बनेगी। ठीक है, एक चीज़ यहाँ पर जो हमारी मिस हो गई वो है एनफोर्समेंट डेट। स्टार्टिंग में लिखा रहता है ना डाउरी प्रो, हमने जो प्रेसिडेंट की असेंट देखी वो डेट थी ट्वेंटियथ में 1961, लेकिन यहाँ पर हमारी एक डेट छूट गई कि कब एनफोर्समेंट में आया। तो इन्फोर्समेंट की डेट यहाँ पर है फर्स्ट जुलाई 1961, ठीक, फर्स्ट जुलाई 1961। ये आपको याद रखना है, ये आपका प्रीलिम्स का क्वेश्चन यहाँ से बनता है जो आने के 99% चांसेस हैं। ठीक, तो ये याद रखना है। ये हो गई एनफोर्समेंट डेट। इनैक्टमेंट डेट होती है जिस दिन एक्ट बन के तैयार होता है, वो हमने ऊपर देखी। यहाँ पर first July 1961 is the enforcement date, जिस दिन से ये इन्फोर्स हुआ। ठीक, अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं अगर, तो हमने दो सेक्शन यहाँ पे देख लिए। अभी थर्ड हम देख रहे हैं जिसमें कि सेकेंड क्लॉज क्या कह रहा है, presents which are given at the time of marriage to the bridegroom. Same बात कह रहा है। अब ये तो है नहीं खाली लड़की के फ्रेंड्स आके उसको गिफ्ट देंगे, लड़के के भी तो फ्रेंड्स आके देंगे। तो वो जो गिफ्ट दे रहे हैं अगेन वही सेम चीज़ कि वो प्रेजेंट्स विदाउट डिमांड होने चाहिए और वो लिस्ट में मेंशन होने चाहिए, जो कि लिस्ट कैसे मेंटेन हो रही है according to the rules made under this act. ठीक, Provided further that where such presents are made by or on behalf of the bride or any person related to the bride, such presents are of customary nature and the value is not excessive, having regard to the financial status of the person by whom or on whose behalf such presents are given. अब कह रहा है कि यहाँ पे जहाँ पे प्रेजेंट जो है कौन दे रहा है, मेड बाय ब्राइड की तरफ से उसके बिहाफ पे दिया जा रहा है या फिर कोई भी पर्सन जो ब्राइड से रिलेटेड है, और वो प्रेजेंट्स कस्टमरी नेचर के हैं। जैसा कि अभी मैंने कहा कि कुछ गिफ्ट्स वगैरह जो थी वर दक्षिणा वगैरह करी जा रही है तो उस टाइम पर प्रेजेंट ज़रूरी होते हैं, उस सेरेमनी को परफॉर्म करने के लिए वो गिफ्ट ज़रूरी होते हैं। तो अगर वो कस्टमरी नेचर के हैं और वैल्यू उसकी बहुत एक्सेसिव नहीं है, मतलब रीजनेबल वैल्यू है, having regard to the financial status के, अब एक्सेसिव कैसे आप जज करोगे, ये आप उस पर्सन के फाइनेंशियल स्टेटस के हिसाब से कि अगर लड़की वाले लड़के वाले को दे रहे हैं तो लड़की वालों का फाइनेंशियल स्टेटस जो है क्या ये उसी के अकॉर्डिंग गिफ्ट दे रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि अपने स्टेटस से बहुत ज़्यादा ऊपर उठ के गिफ्ट दे रहे हैं। ये चीज़ जज करी जाएगी बाय होम और on whose behalf such presents are given. ठीक, तो आपको बस इसमें इतनी चीज़ें देखनी है। मेनली यहाँ पर पनिशमेंट थी आपको जो याद रखना था, अपार्ट फ्रॉम दैट इतना यहाँ पर इम्पॉर्टेंट नहीं है। अब उसके बाद एक और चीज़ जो आती है क्योंकि हम इसके प्रोविजंस तो पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन इसी के चलते एक बात आती है एग्जॉस्टिव, ठीक, बीच बीच में जो रिलेटेबल चीज़ें आएंगी वो मैं आपसे डील करती जाऊंगी। क्या ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आ सकता है Dowry Prohibition Act is exhaustive और नॉट एग्जॉस्टिव? तो आपको ये पता होना चाहिए कि Dowry Prohibition Act is not exhaustive. अब एग्जॉस्टिव का मतलब जिनको नहीं पता है उनको ये बता दूं कि एग्जॉस्टिव का मतलब होता है which is complete in itself, जो अपने आप में कंप्लीट होता है। तो क्या Dowry Prohibition Act अपने आप में कंप्लीट है? क्या हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई भी दहेज मांग रहा है या कुछ भी है तो उसको खाली Dowry Prohibition Act 1961 से हम डील करेंगे? ऐसा नहीं है। यहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सहायता लेनी पड़ जाएगी आईपीसी के प्रोविज़न की, इंडियन एविडेंस एक्ट के प्रोविजंस की और सीआरपीसी की। सहायता इन द सेंस ये कह सकते हैं कि डाउरी का केस अगर मान लो क्रुएल्टी हुई है लड़की के साथ और फिर उसमें डाउरी का केस है, तो सीधी सी बात है कि आईपीसी का 498 ए उसमें लगेगा ही लगेगा, ठीक, उसके साथ फिर आपके डाउरी के प्रोविज़न लगेंगे। वहीं पर हम बात करें अगर इंडियन एविडेंस एक्ट, तो मान लो उसको डाउरी के लिए प्रताड़ित लड़की को बहुत ज़्यादा किया जाता था, अब इतना प्रताड़ित किया जा रहा है कि उसने सुसाइड कर ली, तो यहाँ पर आपके क-, कुछ सेक्शंस लग सकते हैं, आपका 306 लग सकता है, ठीक है, आईपीसी का। अपार्ट फ्रॉम दैट आप यहाँ पर बात करो तो 113 ए हो गया, ठीक है, एविडेंस एक्ट का 113 ए, 113 बी हो जाता है, ठीक। उसके अलावा आईपीसी का 304 बी तो है ही डाउरी डेथ। तो ऑब्वियस सी बात है जो प्रोविजंस डील कर रहे हैं वो इसमें आ सकते हैं, ठीक, वो यहाँ पर इनसे रिलेट करेंगे और इसीलिए हम इसको ये नहीं कह रहे हैं कि ये एक्ट एग्जॉस्टिव है, this is non exhaustive. Okay, एक second, this is non exhaustive. अब आते हैं इसके बाद हम इंपॉर्टेंट सेक्शन पे, आ, सेक्शन नंबर 4। सेक्शन नंबर 4 जो है वो बात करता है penalty for demanding dowry, penalty for demanding dowry. अब अगर आप डाउरी मांग रहे हो तो यहाँ पर क्या पेनाल्टी पड़ेगी, उससे पहले हम देख लेते हैं कि यहाँ पर जहाँ पर भी कुछ नोट्स वगैरह, अ, के लिए दिखाई, दिखाई दे आपको, वहाँ पे पता होना चाहिए कि 1984, क्योंकि हम 1961 का ये एक्ट जान रहे हैं, लेकिन 1961 के बाद यहाँ पर 1984 में अमेंडमेंट हुआ है, उसके बाद 1986 में अमेंडमेंट हुआ है। तो ये वाला जो सेक्शन है ये सब्सटीट्यूट किया गया है 1984 वाले अमेंडमेंट से, ठीक। कहता क्या है सब्सटीट्यूट होने के बाद इसमें क्या कह दिया गया कि अगर कोई भी पर्सन डिमांड्स, ठीक, डायरेक्टली और indirectly from the parents और other relatives और guardian of a bride और bridegroom as the case may be any dowry, then he shall be punishable with imprisonment for a term which shall not be less than 6 months but which may extend to 2 years and with fine which may extend to 10,000 rupees.
अब कह रहा है कि अगर यहाँ पर डाउरी मांग रहे हैं, वहाँ पे तो लेने और देने की सीधी बात कर दी थी जहाँ पे कमीशन हो गया था, यहाँ पर कमीशन नहीं हुआ, यहाँ पर सिर्फ डिमांड पे पेनल्टी रखी जा रही है कि अगर सिर्फ किसी ने मांग लिया है उस पर भी उसको पनिश किया जा सकता है, और वो पनिशमेंट कितनी हो जाएगी आपकी सिक्स मंथ्स, ठीक, और सिक्स मंथ्स के बाद वो एक्सटेंड करती है टू ईयर्स, इतने इस टाइम पीरियड के बीच में कुछ भी ग्रांट करी जा सकती है। दूसरा फाइन जो होगा वो टेन थाउजेंड रुपीज़ तक हो सकता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि डिमांड करने पर पेनाल्टी कितनी है। अगेन वही बात यहाँ पर प्रोविजो लगा दिया गया है कि कोर्ट को अगर लगता है कि सफिशिएंट रीजंस है तो कोर्ट यहाँ पर छः महीने से कम की सज़ा दे सकता है, ठीक। Now next section is important because ban on advertisement की बात कर रहा है, और अगेन हम अगर बात करें फोर ए है क्योंकि ये, तो हमें मालूम है कि जब भी ए बी सी डी वाले टाइप के कुछ भी प्रोविज़न ऐड किए जाते हैं तो वो हमेशा अमेंडमेंट से होते हैं। तो 1986 में फोर ए ऐड कर दिया गया, ठीक, और फोर ए ऐड करने के बाद उसमें क्या इनकॉर्पोरेट करते हैं, बैन ऑन एडवर्टीजमेंट। क्या कहते हैं कि अगर कोई भी पर्सन ऑफर करता है through any advertisement in any newspaper, periodical हो चाहे जर्नल हो चाहे कोई भी मीडिया हो, any share in his property और ऑफ एनी मनी और both as a share in business और other interest as consideration for the marriage of his son और डॉटर और एनी अदर रिलेटिव। तो पहला तो क्या हो गया कि एडवर्टीजमेंट के थ्रू क्या बता रहा है, अब वो कोई भी चीज़ हो सकती है, चाहे वो न्यूज़पेपर हो, पीरियोडिकल हो, जर्नल हो, मीडिया, ये सारी चीज़ें। अब उसमें वो क्या कर रहा है, वो अपनी प्रॉपर्टी का कोई शेयर देने की बात कर रहा है या फिर वो कोई पैसे देने की बात कर रहा है। हम सबको पता है कि एड्स वगैरह निकलते हैं, ठीक है। अभी, अभी तो आज की डेट में ऑनलाइन बहुत सारी मैट्रिमोनियल साइट्स हो गई हैं, तो वहाँ पर आप क्या है, प्रोफाइल बनाते हो, प्रोफाइल देते हो। अब प्रोफाइल देने में अगर आप कहो सामने वाले को कि आपको इतना कंसिडरेशन हमारी तरफ से मिलेगा, तो उस चीज़ पर ये बैन लगा रहा है, क्योंकि हो सकता है काफ़ी लोगों के पास रीज़न हो सकता है कंसिडरेशन की वजह से वो करने लग जाएं शादी, इसलिए इसको बैन करने की बात करी गई है। तो पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा हो गया कि प्रिंट अगर कर रहा है, पब्लिश कर रहा है या सर्कुलेट कर रहा है, अभी तो बात हुई खाली ऑफर कर रहा है। दूसरा हो गया कि भाई उसको प्रिंट तो प्रिंट भी करवा दिया और उसको पब्लिश करने के बाद उसको सर्कुलेट कर रहा है एडवर्टीजमेंट को, तो फिर उसको पनिश पनिशमेंट यहाँ कितनी की मिल जाती है, अगेन सिक्स मंथ्स की मिलेगी, लेकिन एक्सटेंशन इसका कितना होगा, फाइव ईयर्स का, और फाइन आपका पंद्रह हज़ार रुपये तक का हो जाएगा। ठीक, फिर सेम क्लॉज कि छः महीने से कम यहाँ पर ग्रांट किया जा सकता है अगर कोर्ट को रिक्वायर्ड है। ठीक, सेक्शन फाइव, सेक्शन फाइव बात करता है एग्रीमेंट फॉर गिविंग और taking dowry to be void. Now this is important, giving और taking dowry to be void, section five ये पूछा जा सकता है कि अगर एग्रीमेंट हो रहा है डाउरी लेने या देने के लिए तो ये आ, क्या होता है इसका रिजल्ट, तो आपको पता होना चाहिए वॉइड होता है as a result of section five of dowry prohibition act 1961।
दूसरा पूछ सकते हैं कि ये वॉइड होता है, ये किस सेक्शन में दे रखा है, तो सेक्शन फाइव में दे रखा है। ये वॉइड होगा क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर ऑब्जेक्ट जो है वो अनलॉफुल है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आपने पढ़ा होगा, यहाँ पर ऑब्जेक्ट और कंसिडरेशन दोनों अनलॉफुल है, तो इसके चलते ऑब्वियस सी बात है ये वॉइड मान लिया जाएगा। ठीक है, इससे पहले हम आगे बढ़ें तो इसमें कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा देख लेते हैं। एक्स्ट्रा देखने का मतलब ये है कि आ, अगर कुछ सब्सीक्वेंट डिमांड करी जाती है, ठीक है, सब्सीक्वेंट डिमांड मान लीजिए जैसा कि अभी हमने पढ़ा था कि कनेक्शन विद द मैरिज होनी चाहिए चीज़ें, वो चाहे कभी भी मांगी जा रही हो, ठीक, चाहे शादी के पहले हो, बाद में हो या शादी के टाइम पर हो। तो क्या जो सब्सीक्वेंट डिमांड होती है, ठीक, सब्सीक्वेंट डिमांड क्या हो गया, बाद वाली डिमांड, ठीक, क्या ये डाउरी होगी? तो यहाँ पर that amounts to dowry subsequent demand, और इसको हेल्ड किया गया था Ashok Kumar versus state of Haryana के केस में। कुछ केस लॉज भी पूछे जा सकते हैं, तो बहुत जो लीडिंग केस लॉज हैं हम वो देख रहे हैं। Ashok Kumar versus state of Haryana 2010 का ये केस है, ठीक है। इसमें सीधा सीधा वही कॉमन पॉइंट बोला था कि जो डिमांड होती है डाउरी की, it is not restricted to at the time of marriage और before the marriage, but subsequent demand अगर करी जा रही है तो वो भी डाउरी में आएगा। इसके बाद अगर हम एक और पॉइंट यहाँ पर डिस्कस करना चाहें तो what is the difference between dowry and stridhan. Dowry and stridhan, ठीक है। अभी मैंने आ, बताया यहाँ पर कि कुछ गिफ्ट्स वगैरह कस्टमरी होते हैं जो दिए जाने ज़रूरी होते हैं, तो यहाँ पर वही चीज़ है कि स्त्रीधन एक तरह से आप कह सकते हो कि आ, ये बहुत ही नैरोअर टर्म है। नैरोअर टर्म है क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ ब्राइड से रिलेटेड है, और at the time of marriage ceremony जब परफॉर्मेंस होता है उस टाइम पर जो लड़की को गिफ्ट्स दिए जाते हैं वो दैट अमाउंट्स टू स्त्रीधन। लेकिन dowry is a wider expression, ये स्त्रीधन से बहुत ज़्यादा है। वहाँ पर वो सिर्फ जो स्त्रीधन दिया जाता है वो सिर्फ और सिर्फ उस लड़की का होता है, और वो उस टाइम पर अगर किसी और के पोजीशन में भी जा रहा है तो उस जिसके पोजीशन में है उसकी ये ड्यूटी बनती है कि जब भी वो लड़की डिमांड करे तो वो उसको वापस किया जाए, ठीक। इस पे वो जो है यहाँ पर जब आपने फैमिली लॉ पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि यहाँ पर उसकी राइट होती है इसको रेस्टिट्यूशन कराने की, ठीक। लेकिन डाउरी की अगर हम बात करें तो डाउरी रेस्टिट्यूशन डाउरी का नहीं होता है। यहाँ पर अगर पार्टी मान लो दे भी चुकी है, फॉर एग्जांपल कुछ इनिशियली दे दिए गए हैं गिफ्ट्स वगैरह। अब बाद में मान लीजिए मैरिज परफॉर्म नहीं हो पाती है, तो क्या जो जिस पार्टी ने डाउरी दिया है वो उसको वापस रेस्टिट्यूट करा सकती है? नहीं करा सकती, क्योंकि अभी अभी हमने सेक्शन 5 में पढ़ा कि एग्रीमेंट जो होते हैं वो वॉइड होते हैं, और जो वॉइड है वो सीधी सी बात है, उसमें ऑब्जेक्ट और कंसिडरेशन आपका अनलॉफुल है, तो आप उसको बाद में चैलेंज करके उसका रेस्टिट्यूशन नहीं करा सकते हो। इन द सेम वे यही चीज़ हो गई डाउरी में कि डाउरी एक वाइडर एक्सप्रेशन है, ये अलग है, दोनों सेम नहीं है। अगर सेम होता तो यहाँ पर इसको प्रोहिबिट करने के लिए किया ही ना जाता। और जैसा कि पहले एक्सप्लेन मैंने किया कि स्त्री धन में कस्टमरी गिफ्ट्स वगैरह जो होंगे उसको इस एक्ट के परव्यू से बाहर रखा गया है, ठीक। तो यहाँ पर डाउरी और स्त्री धन वाली जो बात थी वो Hakam Singh versus state of Punjab में थोड़ी क्लियर करी गई थी, मतलब यही चीज़ बोली गई थी कि वो वाइडर टर्म है और ये नैरोअर है। Hakam Singh versus state of Punjab 1990 का केस है ये, ठीक है। अब क्योंकि हमने सेक्शन 4 यहाँ पर देख लिया है तो आ, सेक्शन 4 पेनाल्टी था उसमें, उसके बाद हमने 5 में देखा। अच्छा, यहाँ पर एक केस लॉ आता है आपका हरबंस सिंह वर्सेस गुरचरण कौर का। हरबंस सिंह वर्सेस गुरचरण कौर, ये केस भी 1990 का है। इस केस में ये कहा गया था कि एवरी डिमांड ऑफ डाउरी, क्योंकि हम पेनाल्टी यहाँ पर सेक्शन 4 में किसके लिए रख रहे हैं, हम पेनाल्टी रख रहे हैं डिमांडिंग डाउरी के लिए। तो इस केस में कहा गया कि एवरी टाइम पर्सन जब जब डिमांड करेगा तब तब वो एक नया ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट होगा और उस वक्त उसकी लाइबिलिटी तब तब बनेगी। अगर मैं उन्हीं के वर्ड्स में कहूँ तो कोर्ट ने ऑब्जर्व किया था कि एवरी डिमांड ऑफ डाउरी, चाहे उसको रिपीट किया जाए, बार बार एक ही चीज़ रिपीट हो रही हो, लेकिन it will constitute another offence and thus जो डेट ऑफ कमीशन होगी ऑफेंस की under section 4, it would be when the demand was initially made and also when the said demand was repeated afresh. एक बार जब कहा उस दिन उसकी डेट कमीशन ऑफ ऑफेंस मानी जाएगी, फिर दोबारा सेम चीज़ कही तो फिर उसकी कमीशन ऑफ ऑफेंस की डेट अलग मानी जाएगी, ठीक। एवरी टाइम वो कॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन आ सकता है। उसके अलावा सेक्शन 5 में तो बस इतना था। सेक्शन 5 में एज सच कुछ इंपॉर्टेंट और है नहीं।
ठीक है, सेक्शन 5 में वॉइड वाली बात हो गई थी और इसको आप कॉन्ट्रैक्ट से रिलेट करके समझ सकते हो। दूसरी चीज़ आप ये समझ सकते हो, क्योंकि जो मैंने अभी डॉक्ट्रिन ऑफ रेस्टिट्यूशन का बताया कि डाउरी के केस में नहीं होता है, क्योंकि माना जाता है कि दोनों पार्टीज़ की फॉल्ट बराबर है। आपने एक टर्म सुना होगा पैरी डिलेक्टो, जिसमें कहते हैं इक्वली दोनों पार्टीज़ गिल्टी हैं, तो उसी कॉन्सेप्ट पे ये काम करता है। ठीक, अगर हम आगे बढ़ते हैं अब हम सेक्शन 6 पर, तो dowry to be for the benefit of the wife और हर एयर्स। क्या कोई भी डाउरी, अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है, क्या डाउरी वाइफ के बेनिफिट के लिए या उसके एयर्स के बेनिफिट के लिए दिया जा सकता है? ठीक है, आगे पढ़ लेते हैं। Where any dowry is received by any person other than the women in connection with whose marriage it is given. अब वो विमेन नहीं कनेक्ट कर रही है भाई, मान लो यहाँ पर जो भी पैसे देने की बात हुई या कोई भी प्रॉपर्टी देने की कुछ भी बात हो रही है, और बात क्या हो रही है कि वो उस लड़की को मिलेगा, लेकिन उस लड़की ने ना रिसीव करके उसी के नाम पे दिया जा रहा है, लेकिन वो लड़की नहीं रिसीव कर रही है, कोई और पर्सन उसको अगर रिसीव कर रहा है, then that person shall transfer it to the women. जो अभी मैंने कहा था कि यहाँ पर वो रेस्टिट्यूशन करा सकती है, उसको वो चीज़ चाहिए क्योंकि उसके नाम पर आपने लिया है। तो then if the dowry was received before the marriage, अगर शादी से पहले ले लिया गया था वो पैसा, किसी थर्ड पर्सन ने लिया, उस लड़की के नाम पर लिया, ठीक, और पहले ले लिया, तो यहाँ पर उसको कितने दिन में देना होगा? डेट ऑफ मैरिज के बाद 3 महीने के अंदर। ठीक, ये इंपॉर्टेंट है। Now this is very important, आपसे टाइम पीरियड पूछा जा सकता है, ठीक, कि अगर किसी भी थर्ड पर्सन ने उस विमेन के नाम पर डाउरी ली है और यहाँ पर उसको नहीं दिया गया है वो, वो अमाउंट या जो भी डाउरी है, देन इन दैट केस वो पर्सन को ट्रांसफ़र करना पड़ेगा उस वुमेन को। कब? अगर शादी से पहले रिसीव किया था तो शादी के 3 महीने के अंदर। Then if the dowry was received at the time of the marriage या आफ्टर, तो उन दोनों केस में कब रखा गया है? जिस दिन रिसीव किया है, टाइम, टाइम ऑफ मैरिज यानी उसी दिन किया है, तो जिस डेट पर रिसीव किया है वो डेट से 3 महीना, और अगर शादी के बाद किया है तो जब भी रिसीव किया है तब से 3 महीना, ठीक, 3 ही महीना है। And then if the dowry was received when the women was a minor, अगर विमेन माइनर थी और तब डाउरी रिसीव करी गई थी, तो जब वो 18 साल की हो जाएगी, जब वो मेजर हो जाएगी, उसके बाद आप उसको रिटर्न करेंगे। कब? जब वो 18 साल की हो जाएगी उसके 3 महीने के अंदर। 18 साल की हो गई, अब 3 महीने के अंदर उसको आप डाउरी वापस कर दीजिए। And pending such transfer shall hold it in trust for the benefit of the women. और जब तक कि, क्योंकि वो माइनर है तो इसका मतलब ये नहीं है कि जब तक मेजर हो आप उसको यूटिलाइज करके ख़त्म कर दो, क्योंकि वो माइनर है तो इसलिए उतने टाइम पर जो बीच में टाइम पीरियड है वो एक डीम्ड ट्रस्टी के पास रहेगी।
डीम्ड ट्रस्टी के पास रहेगी। अगर आप विश्वास वाले इंसान हो तो आप ही को ट्रस्टी मान लिया जाएगा, नहीं किसी थर्ड पर्सन को रखा जाएगा। ठीक, तो ये बात हो गई कि जब उसके बेनिफिट के लिए जो अमाउंट दिया जा रहा है और यहाँ पर क्लियरली मेंशन कर दी गई हो वो चीज़। ठीक, अब क्लॉज में आगे क्या बता दिया कि अगर भाई वो नहीं दे पाता है, पहले तो आपने उसके ऊपर ऑब्लिगेशन डाल दिया कि तुमको रीट्रांसफर करना पड़ेगा, लेकिन व्हाट इफ अगर तुमने नहीं किया, तो if any person fails to transfer any property as required by subsection 1 within the time limit specified therefore or as required by subsection 3, then he shall be punishable. जो आपको याद रखना है यहाँ पर वो यही है कि अगर वो ट्रांसफर करने में फेल हो जाता है तो उसको पनिशमेंट होगी 6 मंथ की मिनिमम, मैक्सिमम होगी 2 साल की, फाइन मिनिमम होगा 5000 का, मैक्सिमम होगा 10,000 का। बस इतना आपको याद रखना है। और जहां पर women entitled to any property under subsection 1 dies before receiving it, अगर रिसीव करने से पहले उसकी किसी कारणवश डेथ हो जाती है तो heirs of the women shall be entitled to claim it from the person holding it for the time being. अब उसके एयर्स को ये प्रॉपर्टी मिलेगी, इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ था for the benefit of the wife और हर एयर्स, कि अगर उसकी डेथ हो गई, वो रिसीव नहीं कर पाई, उससे पहले उसकी मौत हो जाती है, तो फिर इसको ये नहीं है कि अब तुम्हें नहीं देना है, तुम्हारा काम खत्म, देना है लेकिन अब उसके एयर्स को मिलेगा। अब एयर्स की बात आ गई तो अगेन कुछ क्वेश्चंस अराइज होंगे। प्रोवाइडेड, रीजन क्या है यहाँ पर, provided that where such women dies within 7 years. ठीक, अब भाई 7 इयर्स वाली बात आ गई, अगर 7 साल के अंदर उसकी डेथ हो जाती है, क्या 7 साल, शादी के 7 साल के अंदर, otherwise than due to natural causes, natural causes में डेथ हुई है क्लियरली कोई बात नहीं, एयर्स को कर दोगे। ठीक, अब वो एयर्स उसके क्या हैं वो आप जाके वहाँ से गवर्न होता है आपका आ, हिंदू मैरिज एक्ट में या मुस्लिम पर्सनल लॉ की हम बात करते हैं तो वो तो मुस्लिम वाला खैर अलग हो गया, यहाँ पर आप पर्सनल लॉ में जाके देखते हो। ठीक, लेकिन यहाँ पर क्या कह रहा है, अगर नेचुरल कॉजेज़ की वजह से नहीं डेथ हुई है इन दैट केस, क्योंकि नेचुरल कॉजेज़ की वजह से नहीं हुई है तो कहीं ना कहीं इन लॉज का फॉल्ट रहेगा, इन लॉज के साइड को एक्सक्लूड कर दिया गया और यहाँ पे कहा गया कि ये प्रॉपर्टी शैल, अगर उसके कोई भी चिल्ड्रन नहीं है तो ट्रांसफ़र किसको किया जाएगा, उसके पेरेंट्स को, लड़की के पेरेंट्स को, माँ बाप को, और अगर उसके बच्चे हैं तो बच्चों को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और बच्चे जब तक मेजर नहीं हो जाते तब तक ट्रस्ट में होल्ड करेगा। तो इन जनरल तो क्या हो गया कि उसको एयर्स को दे रहे हैं, लेकिन अगर नेचुरल डेथ नहीं हुई है तो बच्चे हैं तो बच्चों को मिलेगा, अगर बच्चे नहीं हैं तो इन दैट केस उस लड़की के पेरेंट्स को मिलेगा। ठीक, अब बात आती है थ्री ए जो है यहाँ पर एक नया जो है अगेन हमें थ्री ए देखने को मिलता है, तो थ्री ए आपका यहाँ पर 1986 में है, आता है। ठीक, जहाँ पर ये कह रहा है कि जहाँ पे person convicted under subsection 2, अगर वो नहीं, पर्सन जो कन्विक्ट हो रहा है यहाँ पर, he has not before his conviction under that subsection transferred such property to the women as the case may be, तो उसके जो पेरेंट्स हैं अगर नहीं वो कर रहा है तो court shall in addition to awarding punishment, अब जिसको किया जाना था अगर उसने उसको ट्रांसफ़र नहीं किया, एयर्स को, पेरेंट्स को या चिल्ड्रन को, तो कोर्ट यहाँ पर पनिशमेंट अवार्ड करने के साथ साथ राइटिंग में ऑर्डर देगा कि वो पर्सन अपनी, वो पर्सन प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करे विमेन को और एज द केस में भी उसके एयर्स को, पेरेंट्स को या चिल्ड्रन को विद इन सच पीरियड जो उस ऑर्डर में डिफाइन होगा। और अगर वो फेल हो जाता है to comply with the direction within the period so specified, तो amount equal to the value of the property उसको देना पड़ेगा as if it were a fine impose by the courts and paid to such women as the case may be. अगर जिसको दिया जाना था आपने नहीं दिया तो यहाँ पर कोर्ट पनिशमेंट अवार्ड करने के साथ साथ राइटिंग में ऑर्डर देगा, एक टाइम पीरियड बताएगा कि आप इसको पे कर दो। और अगर तब भी आपने पे नहीं किया, ठीक है, आपने अगर पे यहाँ पे नहीं करा, आपने कंप्लाई विद द ऑर्डर नहीं किया, तो इन दैट केस आपको प्रॉपर्टी की वैल्यू देने के लिए कोर्ट कंपेल कर सकता है। Nothing contained in this section shall affect the provision of section 3 और सेक्शन 4। अब ये है कि पेनाल्टी की बात यहाँ पर कर रहा है कि 3 और 4 में हमने पेनाल्टी की बात करी थी, जो भी मतलब कमीशन होता है और जब डिमांड हो रही है उसके लिए, तो वो तो वो एज इट इज़ काम करेगा, लेकिन ये कुछ एक्स्ट्रा प्रोविजंस हो गए जो यहाँ पर बताए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये तो बेसिकली डील इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हमारे हो जाते हैं Dowry Prohibition Act के। अगर एक बार हम देख लें कि इस पे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो सबसे पहला तो ये कब का एक्ट है आपको पता होना चाहिए, 1961 का एक्ट है। दूसरा ये एक्ट नंबर आपका कौन सा है, 28 है। फिर ट्वेंटियथ में 1961 को प्रेसिडेंट की असेंट मिली थी। 1 जुलाई 1961 को इसका एनफोर्समेंट हुआ था। डाउरी की डेफिनेशन सेक्शन 2 में दे रखी है, क्या दे रखी है ये आपको पता होना चाहिए। फिर इसमें डावर या महर इंक्लूड नहीं होता है, आपको ये मालूम होना चाहिए। एक्सप्लेनेशन टू वैल्यूएबल सिक्योरिटी की डेफिनेशन क्या होगी जो सेक्शन 30 आईपीसी में दे रखी है। Section 3 talks about penalty for giving और टेकिंग द डाउरी, जिसमें हमने पनिशमेंट देख ली। उसके बाद हमने ये भी देख लिया कि लिस्ट वगैरह में अगर मेंशन है तो वो उसके हिसाब से रेगुलेट होना चाहिए। सेक्शन 4 में हमने देखा पेनाल्टी फॉर डिमांडिंग डाउरी, अगर डिमांड कर रहे हो तो फिर आपकी पेनाल्टी क्या हो सकती है। साथ ही साथ हमने नेचर देखा डाउरी का कि क्या डाउरी का नेचर एग्जॉस्टिव होता है, तो एग्जॉस्टिव नहीं होता है। 4A में हमने बैन ऑन एडवर्टीजमेंट देखा जो कि 1986 से ऐड किया गया था और उसमें हमने देखा कि पनिशमेंट कितनी हो सकती है। सेक्शन 5 वेरी इंपॉर्टेंट कि एग्रीमेंट होगा जो वो वॉइड होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट कंसिडरेशन अनलॉफुल होता है। देन सेक्शन 6 जो था वो बेनिफिट ऑफ द वाइफ और एयर्स के लिए बात कर रहा था, जिसमें हमें अलग-अलग टाइम पीरियड बता दिया गया कि कब जो है उसको आप रिटर्न करोगे अगर किसी थर्ड पर्सन को दिया गया, और रिटर्न नहीं करोगे तो क्या पनिशमेंट होगी। फिर उसके बाद अगर वो उसकी डेथ हो जाती है तो नेचुरल डेथ है तो क्या होगा, नहीं है नेचुरल डेथ तो क्या होगा, एंड देन अगेन अगर दिया जाना था और आपने नहीं दिया तो फिर क्या होगा। तो अभी के लिए, आज के लिए हम यही इंपॉर्टेंट प्रोविजंस देख रहे हैं। अब इसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट में यहाँ पर आ, कुछ इंपॉर्टेंट देखेंगे। इसमें नेचर इस एक्ट ऑफेंस का क्या होता है, whether it is cognizable, whether it is bailable, whether it is compoundable और नॉन कंपाउंडेबल, ये सारी चीज़ें देखते हुए कि क्या फिर अथॉरिटीज़ कुछ बनाई गई हैं, ऑफिसर्स अपॉइंट होते हैं या नहीं होते हैं, ये सब हम नेक्स्ट पार्ट में डील कर लेते हैं। आई होप ये सेशन आपके लिए बहुत यूज़फुल होगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है और जनरली अब कई स्टेट्स में ये एक्ट ऐड होता हुआ दिख रहा है, इसी के चलते यूपी में भी ऐड हुआ है। तो आपको इसको अच्छे से पढ़ना है क्योंकि एक, आ, आपके कम से कम फोर टू फाइव मार्क्स ये गेन करने में हेल्प करेगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much.